नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel GK tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के इस video में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज़ है जीके रिवीजन सीरीज़, जिसमें हम जीके के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को कवर कर रहे हैं। आज के video में हम संविधान के सत्रहवें भाग को यहाँ पे कवर करेंगे। लास्ट video में हमने उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्री परिषद से पूछे गए प्रश्नों को एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ कवर किया था। आज के video में हम भारत के महान्यायवादी, इसके अलावा जो नियंत्रक महालेखा परीक्षक होते हैं, जो सीएजी होते हैं भारत के, उनसे पूछे गए प्रश्नों को यहाँ पे कवर करेंगे। महाधिवक्ता, महान्यायवादी, सॉलिसिटर जनरल और सीएजी, इनको लेकर भी आपसे ढेर सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो उनको हम आज के video में कवर करेंगे। इस सीरीज में हम पूरे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज कवर कर रहे हैं। अभी तक हमने ज्योग्राफी के चौदह पार्ट, हिस्ट्री के भी हमने अभी तक दस पार्ट्स को कवर कर लिया है। तो अगर आपने इनको नहीं देखा है, आप इनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, भारत सरकार को कानूनी विषयों पर कौन परामर्श देता है? तो भारत सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श देते हैं अटॉर्नी जनरल। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। अटॉर्नी जनरल को ही भारत का महान्यायवादी बोला जाता है। हमारे देश के सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होते हैं? अटॉर्नी जनरल। क्वेश्चन बनता है, देश का सर्वोच्च विधि अधिकारी, भारत सरकार का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन है? अटॉर्नी जनरल, जिनको महान्यायवादी बोला जाता है। कौन सा आर्टिकल है हमारे संविधान में जो इनकी नियुक्ति से संबंधित है? आर्टिकल 76। ठीक है, महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल से संबंधित आर्टिकल 76 है, तो ये कहता है कि देश में एक अटॉर्नी जनरल होगा। इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। इसको भी याद करेंगे। भारत सरकार के सर्वोच्च विधि अधिकारी होते हैं और इनका एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि जो अटॉर्नी जनरल होते हैं इनका कार्यकाल कितना होता है। तो इनका कार्यकाल निश्चित नहीं है संविधान में, राष्ट्रपति की इच्छा पर यह डिपेंड करता है, वो जब चाहें इनको पद से हटा सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करता है? तो कौन करता है प्रसाद पर्यंत, यानी राष्ट्रपति की इच्छा पर डिपेंड। तो ये करता है भारत का जो महान्यायवादी होता है। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। महान्यायवादी को लेकर आपको एक बात और याद करनी है, इन चीजों को तो हमने देख लिया, भारत का सर्वोच्च न्याय अधिकारी है, भारत सरकार का सर्वोच्च विधि अधिकारी है, ठीक है, नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, कभी भी हटा सकते हैं, आर्टिकल 76 के तहत नियुक्ति होती है। ठीक है, एक क्वेश्चन बनता है कि किसे दोनों सदनों की कार्यवाही में भाग लेने का तो अधिकार है लेकिन मतदान का अधिकार नहीं है, तो वो भी भारत का महान्यायवादी है। ये सदनों के दोनों सदनों में बैठकों में भाग ले सकते हैं, मीटिंग्स में जा सकते हैं, अपनी बात वहां पर कह सकते हैं, लेकिन मतदान नहीं कर सकते।
भारत के महान्यायवादी को कैसे नियुक्त किया जाता है? तो कैसे नियुक्त किया जाता है? यह होता है आपका राष्ट्रपति के द्वारा। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। ठीक है, आर्टिकल 76 कहता है कि भारत का एक महान्यायवादी होगा। आर्टिकल 76 और जो वन है आपका, जो इसका सब पार्ट है, वो ये कहता है कि इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करेंगे और ऐसे व्यक्ति को अटॉर्नी जनरल बनाया जाएगा जो सुप्रीम कोर्ट में जज बनने की योग्यता रखते हों, यानी भारत के नागरिक हों, किसी हाई कोर्ट में पांच साल से या तो जज रहे हों या फिर दस साल से वकालत कर रहे हों, तो जो योग्यता रखते हों उनको बनाया जाएगा। ठीक है, इसको याद करना है। नेक्स्ट है हमारा, भारत का महान्यायवादी किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? यही क्वेश्चन आपसे बहुत बार बनता है, तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। निम्नलिखित में से किसे भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी माना जाता है? तो प्रथम विधि अधिकारी ये महान्यायवादी को माना जाता है। भारत के प्रथम विधि अधिकारी के रूप में कौन जाना जाता है? तो भारत के पहले विधि अधिकारी ये कहा जाता है भारत के महान्यायवादी को। ठीक है, ऑप्शन सी। भारत सरकार के मुख्य विधि परामर्शदाता कौन है? देखिए एक ही क्वेश्चन है महान्यायवादी को लेकर के, ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, तीन से चार क्वेश्चन होते हैं। एक आपसे आर्टिकल पूछता है, इनका कार्यकाल पूछता है और इसके अलावा इनकी नियुक्ति पूछता है और इनका जो पद है वो किससे संबंधित है, क्या उनका स्टेटस है, वो पूछा जाता है कि भारत सरकार के प्रथम विधि अधिकारी हैं, ये आता है। ठीक है, तो कौन है सही answer? Attorney general of India. ठीक है, भारत के अटॉर्नी जनरल विधि सलाहकार हैं, तो किसके होते हैं कानूनी सलाहकार? प्रधानमंत्री के नहीं होते, भारत सरकार के होते हैं। ऑप्शन डी सही आंसर है। निम्नलिखित में से किसको अपने कर्तव्यों के पालन में भारत के राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार होगा? जो महान्यायवादी होते हैं, जो अटॉर्नी जनरल होते हैं, उन्हें भारत के सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। भारत के महान्यायवादी के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। कौन सा कथन यहां पर सही है आपने बताना है। तो चलिए इनको पढ़ते हैं। पहला स्टेटमेंट है कि वह भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है, ये सही है। उसमें वही योग्यताएं होनी चाहिए जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की होती हैं, ये भी आपका सही है। ठीक है, इन दोनों को हम ऊपर कर चुके। तीसरा कहता है कि उसे संसद के किसी भी सदन का सदस्य होना चाहिए, ये वाला गलत है। जरूरी नहीं है वो सदस्य होता है, वो केवल भाग ले सकता है, सदस्य वो किसी भी सदन का हो ऐसा नहीं है। संसद द्वारा महाभियोग लगाकर उसे हटाया जा सकता है, तो ये भी गलत है। अटॉर्नी जनरल को हटाने के लिए कोई विशेष विधि का उल्लेख नहीं है, ना ही इनका कार्यकाल निश्चित है, राष्ट्रपति की इच्छा पर डिपेंड करता है जब तक वो इनको रखना चाहें। तो ऑप्शन तीन और चार यहां पर गलत हैं, पहला और दूसरा आपके सही है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, चलिए इनको पढ़ते हैं। पहला है, लोकसभा की कार्यवाही में भाग ले सकता है भारत का न्यायवादी, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। लोकसभा की किसी समिति का सदस्य हो सकता है, ये भी आपका बिल्कुल सही है। लोकसभा में बोल सकता है, ये भी सही है। वो किसी भी समिति का सदस्य भी हो सकता है, कार्रवाई में भाग ले सकता है, अपनी बात रख सकता है, लेकिन वो मतदान नहीं कर सकता। तो केवल ऑप्शन जो चार है, चौथा वाला कथन, वो आपका गलत है। शुरुआत के तीन आपके सही हैं। निम्नलिखित में से किसे संसद को संबोधित करने का अधिकार है? तो किसको है अधिकार? अभी हमने बात करी भारत के महान्यायवादी को, जो अटॉर्नी जनरल हैं उनको यह अधिकार प्राप्त है, ठीक है, लेकिन वो वोटिंग नहीं कर सकते। निम्नलिखित में से किसे संसद के दोनों सदनों में बोलने, अन्य कार्यवाहियों में सम्मिलित होने और किसी भी संसदीय कमेटी का सदस्य होने का अधिकार तो है, लेकिन उसे वोट देने का अधिकार नहीं है। कौन है व्यक्ति? भारत का अटॉर्नी जनरल, भारत का महान्यायवादी, ठीक है। भारत के महान्यायवादी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो कौन सा स्टेटमेंट यहां पे सही नहीं है? चलिए देखते हैं। वो मंत्रिमंडल का सदस्य नहीं है, तो ये आपका सही स्टेटमेंट है, ठीक है। उसे संसद के दोनों सदनों में बोलने का अधिकार है, ये भी सही है। उसे संसद में मत देने का अधिकार है, तो ये सही नहीं है और सही नहीं ही हमसे पूछा गया था। उपरोक्त में से कोई नहीं, तो यहां पर ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। सॉलिसिटर जनरल निम्न में से क्या होता है? देखिए, सॉलिसिटर जनरल जो होता है, अटॉर्नी जनरल भारत के मुख्य न्यायवादी होते हैं, महान्यायवादी होते हैं, इनके सहायक के तौर पर इनको नियुक्त किया जाता है सॉलिसिटर जनरल। तो ये अटॉर्नी जनरल के ही सहायक होते हैं, उन्हीं के तरह एक कानूनी सलाहकार, एक विधि परामर्शदाता होते हैं, ठीक है, इनका सहयोग करते हैं ये। नेक्स्ट है हमारा, कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? अब ये काफी अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ पर राज्य सरकार की बात हो रही है, देश की बात नहीं हो रही है, भारत सरकार की बात नहीं हो रही है, तो महान्यायवादी नहीं होगा। अब हमारे पास दो महत्वपूर्ण टर्म बचे। देखिए, जो राज्य का प्रमुख परामर्श अधिकारी होता है, कानूनी सलाहकार होता है महान्यायवादी के समक्ष, ये केंद्र में होते हैं, राज्य में एडवोकेट जनरल होते हैं, ठीक है। केंद्र में अटॉर्नी जनरल होते हैं, राज्य में एडवोकेट जनरल होते हैं। महान्यायाधिकर्ता कौन होते हैं? ये सॉलिसिटर जनरल होते हैं, जो अटॉर्नी जनरल के सहयोगकर्ता होते हैं। इसको आपने याद करना है, पूछा जाता है। महान्यायवादी भारत के प्रमुख कानूनी अधिकारी होते हैं। दूसरे नंबर पे अगर हम बात करें तो महान्यायाधिकर्ता आते हैं, जिन्हें हम सॉलिसिटर जनरल कहते हैं। राज्यों की बात करेंगे तो राज्यों में आपके एडवोकेट जनरल आते हैं, जिनको हम महाधिवक्ता बोलते हैं, ठीक है। तो केंद्र में महान्यायवादी, राज्यों में महाधिवक्ता, ठीक है। चलिए, इनमें से कौन राज्य सरकार का कानूनी सलाहकार है? तो राज्य सरकार का कानूनी सलाहकार हमने बात करी, महाधिवक्ता होता है। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। राज्य सरकार को कानूनी मामलों में सलाह देने के लिए अधिकृत कौन है? तो कौन है यहां पर अधिकृत? सही आंसर है महाधिवक्ता, एडवोकेट जनरल। ठीक है, महान्यायवादी केंद्र के लिए है, नियुक्ति हमने देखी आर्टिकल 76। महाधिवक्ता राज्यों के लिए है और इनकी नियुक्ति आर्टिकल 165 में है, इसको भी आपने याद करना है। ठीक है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति की जाती है। जो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होते हैं यानी सीएजी की बात हो रही है, इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। कौन से आर्टिकल में इनके पद का उल्लेख है? 148 कहता है कि भारत का एक सीएजी होगा, महालेखा परीक्षक होगा। नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करता है। ठीक है, आर्टिकल 148। एक इंपॉर्टेंट है आर्टिकल एक सौ उनपचास, ये बहुत बार पेपर में आता है। इसमें क्या है? आर्टिकल एक सौ उनपचास में जो सीएजी हैं उनके कार्य, उनकी शक्तियों के बारे में बताया गया है। ठीक है, उनके कर्तव्यों के बारे में 149 में है। एक क्वेश्चन और, जो ये होते हैं नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सीएजी होते हैं जो, इनका कार्यकाल 6 वर्ष और 65 वर्ष की उम्र तक होता है। दोनों आपको याद करना है, या तो 6 वर्ष उनको पद पर पूरे हो जाएं या उनकी उम्र 65 पार हो जाए, उनका वो कार्यकाल होता है। ठीक है, इनका कार्यकाल निश्चित है, महान्यायवादी और महाधिवक्ता उनका निश्चित नहीं है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति की जाती है? तो इनकी नियुक्ति आर्टिकल 148 के तहत होती है। ठीक है, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के संघ के लेखा संबंधी प्रतिवेदनों को सर्वप्रथम निम्न में से किसको प्रस्तुत किया जाता है? देखिए, जो महालेखा परीक्षक होते हैं ये अपनी रिपोर्ट्स को, अपने प्रतिवेदन को संघ के बारे में अगर बात है तो सबसे पहले ये भारत के राष्ट्रपति को देते हैं, और अगर राज्यों की बात करें, राज्यों के मामले में ये राज्यपाल को देते हैं। इसको याद करना। ठीक है, जो महालेखा परीक्षक होते हैं इनकी रिपोर्ट कहाँ जाती है? राष्ट्रपति के पास। उसके बाद राष्ट्रपति इसे लोकसभा में रखवाते हैं। ठीक है, इसको याद करना। और राज्य में राज्यपाल के पास जाती है और फिर विधानसभा में आती है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के पद पर नियुक्ति का कार्यकाल होता है, तो कितना इनका कार्यकाल होता है? अभी हमने देखा 6 वर्ष या फिर 65 वर्ष की उम्र।
नेक्स्ट है हमारा, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो चलिए इनको पढ़ते हैं। पहला स्टेटमेंट कहता है कि उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होती है, बिल्कुल सही है। उनका वेतन सर्वोच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति के समान होता है, यह भी आपका सही है। सेवानिवृत्ति के बाद वो अन्य सरकारी सेवा के अयोग्य हो जाते हैं, ये भी आपका सही है। जो कैग होते हैं, भारत के जो सीएजी होते हैं, जब ये अपने पद से रिटायर होते हैं तो ये भारत सरकार के अधीन किसी भी पद को स्वीकार नहीं कर सकते, ठीक है। चौथा है, इनको राष्ट्रपति पदच्युत कर सकते हैं, ये वाला गलत है। इनको डायरेक्ट आप नहीं हटा सकते। जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के जजेस को हटाया जाता है, दोनों सदनों में एक विशेष प्रस्ताव पारित किया जाता है विशेष बहुमत के साथ, जब उन पे आरोप लगते हैं फिर उनकी जांच होती है, सिद्ध होती है, प्रस्ताव पारित होता है, फिर वो हटते हैं। वही प्रोसेस इनके लिए भी अपनाई जाती है, ठीक है। तो राष्ट्रपति इनको नहीं हटाते, जांच के बाद प्रस्ताव पारित होता है, एक तरीके से महाभियोग के बाद ही इनको हटाया जाता है। जबकि हमने ऊपर देखा महान्यायवादी और महाधिवक्ता, उनको ऐसी कोई जरूरत नहीं है, उनके आप डायरेक्ट हटा सकते हैं। महान्यायवादी को राष्ट्रपति, महाधिवक्ता को राज्यपाल। नेक्स्ट है, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक को उसके पद से हटाए जाने की प्रक्रिया निम्नांकित में से किसके समान है? तो जो सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश होते हैं उनके समान है, ठीक है। नेक्स्ट है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कर्तव्य न केवल व्यय की वैधता सुनिश्चित करना है अपितु औचित्य भी है। और दूसरा कथन है, उसे वित्तीय प्रशासन के क्षेत्र में संविधान और संसद के कानूनों को बनाए रखना है। देखिए यहां पर आपके दोनों स्टेटमेंट सही हैं, ठीक है। जो महालेखा परीक्षक होते हैं उनको ना सिर्फ इतना डिसाइड करना है कि जो पैसा लिया गया वो वैध तरीके से लिया गया या नहीं लिया गया, उनको उसका औचित्य भी डिसाइड करना है कि जो पैसा लिया जा रहा है वो काम के लिए भी लिया जा रहा है या सिर्फ अपने लिए लिया जा रहा है, ठीक है। तो उनको दोनों चीजें देखनी है और उन्हें वित्तीय प्रशासन के क्षेत्र में संविधान और संसद के कानूनों को भी बनाए रखना है कि पैसा निकालने में कोई भी कानून का उल्लंघन ना हो, कोई भी संविधान का उल्लंघन ना हो। तो इसको आपको याद करना है कि कानून प्रॉपर तरीके से पालन हो रहा है या नहीं हो रहा है, और जो पैसा लिया है वो सही काम के लिए लिया है या नहीं लिया है, दोनों काम देखने का किसका है, सीएजी का है, ठीक है। नेक्स्ट है, तो यहां पर आपके दोनों सही हैं और जो आर है आपका दूसरा कथन वो एक ही सही व्याख्या भी है। निम्नलिखित कर्तव्यों में से कौन सा एक भारत के महालेखा परीक्षक के द्वारा नहीं किया जाता है? तो कौन सा काम उनके द्वारा नहीं किया जाता? देखिए जो सीएजी होते हैं भारत की संचित निधि से होने वाले सभी व्ययों का लेखा परीक्षण करते हैं और उनके संबंध में प्रतिवेदन प्रस्तुत करते हैं, ये काम वो करते हैं। आकस्मिक निधि लोक लेखाओं से होने वाले सभी व्ययों की लेखा परीक्षा करते हैं, प्रतिवेदन देते हैं, ये भी सही है।
सभी व्यापार, निर्माण, लाभ, हानि लेखाओं की लेखा परीक्षा करना और उनके संबंध में प्रतिवेदन देना, ये तीनों रिपोर्ट वो तैयार करते हैं, ठीक है। सार्वजनिक धन की प्राप्ति और निर्गम का नियंत्रण करना और सुनिश्चित करना कि सार्वजनिक राजस्व कोष में जमा हो, ये उनका काम नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा कथन सही है आपने बताना है। पहला, नियंत्रक महालेखा परीक्षा का कर्तव्य होगा उन सभी प्राप्तियों की लेखा परीक्षा करे जो भारत की संचित निधि में संदेह हैं। लेखा परीक्षा करे यानी कि उनको ऑडिट करे, देखे कहीं पर कोई गड़बड़ तो नहीं है, तो ये उनका काम है। नियंत्रक महालेखा परीक्षक को संघ या किसी राज्य के किसी कार्यालय या विभाग में रखे गए भंडारों, स्टॉकों के लेखाओं की लेखा परीक्षा करने और उनकी बाबत रिपोर्ट देने का प्राधिकार होगा, तो ये उनको प्राप्त है। वो चाहे संघ के किसी भी ऑफिस में कर सकते हैं, राज्य में भी जाके किसी भी ऑफिस में जाकर के जो उनका लेखा है उनके ऊपर वो ऑडिट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको याद करना है। ऑप्शन यहां पर आपके दोनों विकल्प सही हैं, तो पहला और दूसरा कथन दोनों सही हैं और ये लेटेस्ट का क्वेश्चन है, इसको याद करेंगे। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की टीका टिप्पणी पर उचित कार्रवाई करने की अंतिम जिम्मेदारी किसकी है? काफी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए, सीएजी अपनी रिपोर्ट तैयार करते हैं और वो भारत के राष्ट्रपति को अपनी रिपोर्ट दे देते हैं, फिर राष्ट्रपति उस रिपोर्ट को लोकसभा में या संसद में रखवाते हैं। तो उस जो रिपोर्ट उन्होंने दी है सीएजी ने, उस पर अंतिम कार्य कौन करता है? संसद करती है। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। जमा तो वो राष्ट्रपति पे देते हैं, फिर राष्ट्रपति उस पर कार्य करने के लिए, उस पर विचार करने के लिए उसे संसद में पेश करवाते हैं। तो अंतिम कार्रवाई कौन करेगा? संसद करेगी, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन संसद की लोक लेखा समितियों की बैठकों में उपस्थित रहता है? तो लोक लेखा समिति की बैठकों में भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक उपस्थित रहते हैं, इसको भी आपने याद करना है। नेक्स्ट है हमारा, संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के कर्तव्यों को निर्धारित करता है? देखिए, नियुक्ति की बात नहीं है, कर्तव्यों की बात है। और लेटेस्ट का क्वेश्चन है जो लेट, देखिए सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो लेटेस्ट के हैं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऊपर हमने बात करी नियुक्ति 148 में होती है, तो इसको टिक नहीं करना है आपने, कर्तव्यों की बात की गई है, आर्टिकल 149 इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन डी सही उत्तर है इसका, ठीक है। भारत का नियंत्रक एवं महालेखाकार निम्नलिखित में से एक का मित्र एवं मार्गदर्शक होता है। किसका होता है, कौन सी समिति का होता है? सही आंसर है जो लोक लेखा समिति होती है, ठीक है, इसका मार्गदर्शक और मित्र के रूप में काम करता है सीएजी, इसको भी याद करेंगे, ठीक है। आने वाले वीडियोस में हम संसद की विभिन्न समितियों से भी पूछे गए प्रश्नों को देखेंगे।
किस वर्ष में अकाउंटिंग को ऑडिटिंग से अलग किया गया और सीएजी का कार्य केवल सरकारी लेखा तक सीमित रह गया? जो पहले सीएजी थे इनको पावर थी कि ये अकाउंटिंग भी कर सकते हैं और ऑडिट भी कर सकते हैं, लेकिन 1976 में इनसे अब अकाउंटिंग नहीं करते, ये केवल चीजों का ऑडिट कर सकते हैं, लेखा परीक्षा कर सकते हैं, अकाउंटिंग इनसे हटा दिया गया। ठीक है, कब हटाया गया? 1976 में। नेक्स्ट है 1971 का संशोधन, जिसमें महालेखा नियंत्रक के कर्तव्य, शक्तियों और सेवा की स्थिति थी। अधिनियम रेखांकन और लेखा परीक्षण को पृथक करता है। सीएजी के लेखों की तैयारी के उत्तरदायित्व से मुक्ति कब दी गई? तो ये दी गई 1976 से। 1971 में एक अधिनियम आया था जिसमें महालेखा नियंत्रक के कर्तव्य शक्तियों के बारे में बताया गया। 1976 में इसमें थोड़ा सा चेंज किया गया और जो वो काम करते थे पहले अकाउंटिंग का भी करते थे और उसका ऑडिटिंग का भी करते थे, उनसे अकाउंटिंग ले ली गई, अब वो केवल ऑडिट कर सकते हैं। ठीक है, राज्यों के वित्तीय लेखों का परीक्षण कौन करता है? तो राज्यों के वित्तीय लेखों का परीक्षण कौन करेगा? इनमें से कोई नहीं करेगा। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। सीएजी होते हैं वही करते हैं। ठीक है, लोक निधि का अभिभावक किसे कहा जाता है? तो लोक निधि का अभिभावक ये बोला जाता है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। एक फेमस स्टेटमेंट इनको लेकर के, सीएजी के पद को लेकर के आई है, जिसमें यह कहा गया कि हमारे संविधान के अधीन सबसे महत्वपूर्ण पद अगर कोई है तो वो सीएजी का पद है। ये स्टेटमेंट किसका है? ये स्टेटमेंट है भीमराव अंबेडकर का। ठीक है, क्वेश्चन बन सकता है सीएजी के पद को संविधान के अधीन सबसे महत्वपूर्ण पद किसने माना? अंबेडकर ने माना। या फिर अंबेडकर के अनुसार संविधान के अधीन सर्वाधिक महत्वपूर्ण पद कौन सा है? सीएजी का है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा भारत के सीएजी नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कार्य करते हैं, तो कैसा काम को वो करते हैं? सही आंसर है हमारा लोक वित्त संरक्षक के रूप में। ऑप्शन डी बी बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। इसको आपने याद करना है। ठीक है, नागरिक स्वतंत्रता, सरकार के मुख्य विधिक सलाहकार या उपयुक्त सभी के संरक्षक नहीं, वो केवल लोक वित्त के संरक्षक होते हैं। सूची एक को सूची दो से यहां पर मिलाना है, चलिए इनको मिलाते हैं। यहां पर एक तरफ अधिकारी है और दूसरी तरफ संस्थान है संबंधित। ठीक है, भारत का उपराष्ट्रपति आप जानते हैं राज्यसभा के सभापति होते हैं। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक आप जानते हैं जो आपकी लोक लेखा समिति होती है, इसकी बैठकों में शामिल हो सकते हैं। भारत का महाधिवक्ता, ये भारत का महाधिवक्ता नहीं होगा, भारत का महान्यायवादी होगा। तो भारत का महान्यायवादी आपके लोकसभा की बैठकों में भी जा सकता है और भारत का महान्यायवादी आपके उच्चतम न्यायालय की योग्यता भी रखता है। तो दोनों इसका सही आंसर यहां पर हो जाएगा। ठीक है, तो इसको भी आपने याद करना है। तो ये इनका सही क्रम जो आपसे पूछा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है? लोक वित्त सरकार के वित्तीय क्रियाकलापों का अध्ययन है, इसके अंतर्गत कौन आते हैं? तो इसके अंतर्गत आपके व्यावसायिक बैंकों के कार्य निष्पादन आते हैं, ठीक है। ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है, ये इसमें नहीं आता। इसमें आपके सार्वजनिक खर्च का परीक्षण आता है, सार्वजनिक राजस्व आता है, वित्तीय प्रशासन आता है, इसको आपने याद करना है, ठीक है। लोक वित्त सरकार के वित्तीय क्रियाकलापों का अध्ययन है, इसमें आपके ये ये चीजें शामिल हैं। जो व्यावसायिक बैंक होते हैं वो किस तरीके से काम करेंगे, इससे सरकार का लेना देना भी नहीं है, ठीक है। तो लोक वित्त में इसमें शामिल ये नहीं होगा। तो फ्रेंड्स ये था हमारा संविधान रिवीजन सीरीज का आज हमने सत्रहवां पार्ट यहाँ पे कवर किया। भारत के महान्यायवादी, हमने सॉलिसिटर जनरल, महाधिवक्ता और सीएजी से रिलेटेड क्वेश्चन को हमने यहाँ पर देखा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.